Dosto ish video में मैं आपको बताने वाला हूं कि अपने कंप्यूटर या Laptop Mein Photo Se pdf kaise banaye. तो अगर आपको Photo se pdf बनाना है तो इस वीडियो को एंड तक देखते रहिए। तो दोस्तों आपको सबसे पहले क्या करना है, अपने कंप्यूटर में या Laptop में जहां पर भी आप Photo se pdf बना रहे हैं उसमें पहले आपको इंटरनेट कनेक्ट कराना है। तो मैं अपने Laptop में इंटरनेट कनेक्ट कर लेता हूँ, वरना आपको पीडीएफ बनाने में दिक्कत आ सकती है। यहाँ पर थोड़ा सा ट्रिकी होता है। तो यहाँ पर मैंने वाईफाई कनेक्ट कर लिया है। अब आपको कोई सा भी एक ब्राउज़र ओपन कर लेना है। मेरे पास क्रोम ब्राउज़र है तो मैं इसको ओपन कर लेता हूँ। अगर आपके पास क्रोम ब्राउज़र नहीं है तो यहाँ पर आपको एक सर्च बार मिलता है, यहाँ सर्च बार पर क्लिक कीजिए और यहाँ से सर्च कर लीजिए ई डी जे ई। यहाँ पर आ जाएगा माइक्रोसॉफ्ट एज, इसको आप ओपन कर सकते हैं। या फिर आप सर्च कर लीजिए इंटरनेट एक्सप्लोरर, तो यहाँ पर इंटरनेट एक्सप्लोरर भी आ जाएगा, ये भी एक ब्राउज़र है। तो एक ब्राउज़र ओपन कर लीजिए। ब्राउज़र में आने के बाद यहाँ पर आपको सर्च बार पर क्लिक करना है और आपको लिखना है P D F twenty four tools. इसके बाद आपको सर्च कर देना है। अब यहाँ पर आपको सबसे पहला एक वेबसाइट मिलेगा tools dot P D F twenty four dot O R G. यही वेबसाइट आपको ओपन करना है, कोई और मत आप क्लिक कर दीजिएगा। वैसे बहुत सारे पी डी एफ के वेबसाइट्स आते हैं लेकिन ये बहुत ही बेस्ट है। यहाँ पर देखिए बहुत सारे ऑप्शंस हैं, merge P D F, split P D F, compress P D F. तो इसी लाइन में आप देखिए यहाँ पर आपको किनारे में एक ऑप्शन मिलेगा इमेजेस टू पीडीएफ, इस पर आपको क्लिक कर देना है। अब आपके सामने इस प्रकार का पेज ओपन हो जाएगा। यहाँ पर ऑप्शन है चूज़ फाइल, इस पर क्लिक करके आप अपने कंप्यूटर से डायरेक्ट फाइल को चूज़ कर सकते हैं या फिर आप ड्रैग एंड ड्रॉप भी कर सकते हैं। इसको मैं छोटा कर देता हूँ। अब देखिए मेरी स्क्रीन पर ये पांच फ़ोटो हैं, इसको मैं पीडीएफ बनाना चाहता हूँ। तो आप इसको एक ही बार में सेलेक्ट कीजिए और इसको खींचकर यहाँ पर ड्रैग एंड ड्रॉप कर दीजिए। अब आपके सभी फ़ोटो यहाँ पर अपलोड हो जाएंगे। अब यहाँ पर अगर आपको लगता है कोई फ़ोटो आगे पीछे है तो उसको आप ऐसे क्लिक कीजिए और उसको आप खींचकर ऑर्डर में ला सकते हैं, जहाँ पर आप चाहें उस फ़ोटो को रख सकते हैं, ताकि आपके पीडीएफ में सभी पेज एक समान रहें, नंबर वाइज रहें। इसके बाद आप देखिए इमेज के ऊपर आपको रोटेट का ऑप्शन मिलेगा। आप चाहें तो अपने इमेज को रोटेट भी कर सकते हैं और अगर आप चाहें तो इसको आप जूम करके भी देख सकते हैं। यहाँ से जूम इन जूम आउट भी कर सकते हैं। अगर आपको इसमें से कोई फ़ोटो रिमूव करना है तो उसके ऊपर देखिए आपको एक रिमूव फाइल का ऑप्शन मिलेगा, उस पर क्लिक करके आप फ़ोटो को रिमूव भी कर सकते हैं। इसके अलावा कई सारे और भी ऑप्शंस हैं यहाँ पर आप देख सकते हैं, लेकिन ये उतना ज़रूरी नहीं है। अब यहाँ पर आपको ऑप्शन मिलेगा क्रिएट पीडीएफ, यहाँ क्रिएट पीडीएफ पर क्लिक कीजिए। अब थोड़ा सा आपको वेट करना है, यहाँ पर ये लोडिंग ले रहा है। अब आप देख सकते हैं आपका पीडीएफ क्रिएट हो चुका है। यहाँ आप प्रीव्यू पर क्लिक करके प्रीव्यू भी देख सकते हैं और यहाँ पर डाउनलोड का ऑप्शन है तो यहाँ डाउनलोड पर क्लिक कर दीजिए। जैसे आप डाउनलोड पर क्लिक करेंगे तो आपका पीडीएफ डाउनलोड हो जाएगा। यहाँ पर आप देख सकते हैं डाउनलोड हो गया। अब आप इसको यहाँ से ओपन कर लीजिए। तो यहाँ मैं ओपन कर लेता हूँ। यहाँ पर आपको डबल क्लिक करके ओपन करना है।
अब यहाँ पर आप देख सकते हैं मेरा पीडीएफ ओपन हो चुका है। ये सारे फोटोज़ मैंने सेलेक्ट किए थे, सब यहाँ पीडीएफ में आ चुका है। तो इस प्रकार से आप अपने Laptop में पीडीएफ क्रिएट कर सकते हैं। अगर आपको वीडियो पसंद आई हो, वीडियो हेल्पफुल लगा हो तो वीडियो को लाइक कीजिएगा और अगर आपका कोई भी क्वेश्चन है तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर से पूछ लीजिएगा।